सो बेस्ट गेमिंग TWS अंडर 2,000 रुपीज देखो हजार उपए पंदर सो और दो अजर की तीन प्राइस कार्टिग्रे में दो-दो अल्टर लोटेंस से ओले डेडिकेट गेमिंग TWS बताऊंगा जो अपने अपनी प्राइस को जस्टिफाई करते हैं और आपको बेस्ट गेमिंग परफोर्मेंस निकाल के देते हैं देखो डेडिकेट गेमिंग एरबट्स को मैं आपको म्यूजिक के लिए बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि mostly बड़े साइस के ड्राइवर सिंद में होते हैं लाउडनेस भी काफी ज्यादा होती है और बेस भी काफी बर-बर के मिलता है जो गेमिंग के साउंड इफेक्ट्स के लिए तो सही है लेकिन म्यूजिक एक्सपरेंस आपको उतना अच्छा नहीं मिलता सो अगर आप एक हाड़कोर गेमर हो और गेमिंग के लिए एक TWS लेना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए काफी हिलफुल होने वाली है इसे बिना स्किप के लास्तक दरूर देखे वैसे अभी कुछी दूनों पहले सेल में ये ओपो इनको बर्ड्स टू अठरास रुपे वाली एरबर्ड सिर्फ बारासो के मिल रहे थे वन प्लस नॉट बर्ड्स टू आर को मैंने मिन्ठा से सिर्फ सोला सो में पर्चेस किया था जो बाइस रुपे के TWS है और ये ओनर मैजिक वाच्च टू बारास रुपे वाली स्मार्ट वाच सिर्फ साढ़े पाशाचार की मिल रही थी जो वीदीन सेकंड आउट आउट आप स्टॉक भी हो गई दोस्तों एसी डिल्स कुछी देर के लिए लाइव होती है अगर इने मिस नहीं करना चाहते तो अभी इस टेलिग्रम चैनल को जॉइन करो जहाँ पर एसी लाइटनिंग डिल सर कुछ मिंटों में अपडेट होती रहती है जो आपके इस सेल में काफी काम आ सकता है इस टेलिग्रम चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन में है वाज इसे डिर्क्ली जॉइन कर सकते हो So my name is Ashish and let's start the video तो शुरुवात करते हैं under 1000 की price category से इसमें मैंने 2 earbuds को शामिल किया है तो सबसे पहले hop-up Predator X04 दोस्तो इस list में सबसे कम price में आने वो एक dedicated gaming TWS है सिर्फ 35 millisecond की latency समें आपको देखने को मिलेगी वैसे मैंने इसको detail में review किया है साथ इसकी latency को भी test किया है उस वीडियो को भी आप देख सकते हो fully sporty looks और RGB LED lights भी इसमें आपको देखने को मिलेंगे So जिन लोगों का budget कम है उनके लिए एक best option है तो यह दे 13 में का बड़े sound drivers ASA and SBC audio codec Bluetooth version 5.3 Dual microphones AI environmental noise cancellation, voice resistance 90 minutes का playback time और overall 50 hours की battery backup मिलेगी इसकी price स्रिप 800 रुपय है price की सबसे अच्छे कासे features और सबसे कम latency में आपको मिलेगी वैसे इन सभी earbuds में आप ASC mode को off करोगे तब यह आपको 35 से 40 millisecond के latency मिलेगी लेकिन अगर ASC mode को on करते हो तो latency थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलती है अब चलते हैं दूसरे earbirds की तरफ तो है number super birds pro GT9 जितना बड़ा इसका नाम है उतना ही unique इसका design भी है इसका design कुछ-कुछ BGMI के level 3 helmet की तरह लगता है अगर आप battle royal games ज़्यादा खेलते हो तो proper gaming vibe इसमें आपको मिलेगी scale of features और gaming performance भी आपको अच्छी कासे मिल जाएगी यह थे 39M के बड़े sound drivers ASN, SBC, audio codec Bluetooth वजन 5.3, instant week and play technology dual microphones, AI and mental noise cancellation, voice resistant IPX4 water resistant rating, dedicated gaming mode with 40 millisecond low latency full touch controls, USB tap से fast charging support जिसमें सिर 15 minutes charge से 18 minutes का playback time और overall 48 hours की battery backup मिलेगी इसकी price 1000 रुपए है, no doubt price की सबसी यह भी एक अच्छे और unique design वोले gaming TWS है audio quality भी इनमें आपको decent मिल जाएगी इसके अलाव latency और gaming performance भी best है तो इन दोनों की link description में है वहाँ से इनने directly check out कर सकते हो अब बात करते हैं 15 रुपए के अंदर आने वोले gaming TWS की तो इस price के पहले TWS है ट्रूप बर्ट क्लियरेटी 5 दोस्तों अगर looking wise बात करें तो यह dedicated gaming TWS नहीं है फिर भी इनमें आपको 35 minutes लेटेंसी और 40 years की तगडिब बैटर वैक अप मिलेगी जो gaming के लिए सबसे बेस्ट है साथ इसमें dual device pairing और तीन equalizer modes मिलेंगे तो अगर आप gaming के साथ-साथ music के लिए भी कोई TWS लेना चाहते है तो फिलल यह आपके लिए सब-सब बेस्ट option है यह भी आते हैं 13 mm के बड़े sound drivers ASN, SBC, audio code तीन equalizer modes, Bluetooth version 5.3 dual device pairing, 6 microphones with annual mental noise cancellation IPX5 water resistant rating voice resistant dedicated gaming mode 35 millisecond low latency, full touch controls USB type से fast charging support battery backup मिलेगी इसकी price स्री 12.00 रुपए है और इस price में जो features offer कर रहा है वो आपको ज़्यादा-दर TWS में देखने को नहीं मिलते है सब-सब इनिस में आपको dual device pairing का support मिलेगा सो एक साथ दो device से आप connect कर सकते हो जो कि सब-से useful feature है इसके लवा audio quality भी decent है और 35 millisecond की low latency भी मिलेगी Swiss price में gaming के लिए ये भी मेरे दरब से highly recommended रहेंगे इसके लवा इस price की दूसरी TWS से बोट immortal 171 दोस्तो बोट की दरब से आने वाले 15 रुपए की price के अंदर सबसे best gaming TWS में से एक है build quality इनकी काफी सही है futuristic looks और design इसमें आपको देखने को मिलेगा इसमें भी आपको RGB LED lights fast charging support और best mic quality मिलेगी यह देट 10 mm के dynamic sound drivers ASC and SBC audio codec Bluetooth version 5.3 instant wake and play technology quad microphones ENX technology for calling voice resistant IPX for auto resistant rating dedicated gaming mode with 40 millisecond low latency full touch controls USB Type-C fast charging support इसमें सिर्फ 10 minutes चासे 180 minutes का playback time और व्ला 40 hours की battery backup मिलेगी इसकी price अभी 14 सुरुपे है अगें price की सबसे यह भी one of the best dedicated gaming TWS में से एक है अगर आप looks, design, build quality, audio quality, calling और gaming वगर सब कुछ best चाहते हो और 15 सुरुपे के अदर आपका budget है तो यह भी मेरे तरफ से आपको highly recommended रहेंगे इन दोनों की link मैं आपको description में दे दूँगा वहाँ से इनको directly check out कर सकते हो अब बात करते हैं under 2000 में आने वाले best gaming TWS की इन में सबसे पहले तो मैं आपको एक ऐसे TWS के बारे में बताऊंगा जो gaming TWS नहीं है फिर भी अच्छे कासी gaming performance इन में आपको मिलेगी तो हो है realme Burst T300 देखो जो लोग 2000 के budget में casual gaming और music के लिए कोई earbuds लिना चाहते है तो यह आपके लिए सबसे perfect option है वैसे इनको भी मैंने detail में review किया है साथ ही इनकी audio quality और gaming को भी actual में test किया है उस वीडियो को भी आप देख सकते हो अब भी इसकी price 2300 रुपय है बट sale वगर में आपको 2000 के अंदर easily मिल जाएंगे अब बात करते हैं सबसे पहले gaming TWS की तो वो है Wings Phantom 340 सो looks और design की बात करें तो complete transparent design के साथ आते हैं जो nothing earbuds की तरह लगता है और build quality भी इसके काफी अच्छी है इसके अलोग हो 30db active noise cancellation quad microphones, dedicated application support और 40ms के low latency भी इसमें आपको देखने को मिलेगी सो इनको भी आप music और gaming दोनों के लिए use कर सकते हो बट personal में आपको इसे gaming के लिए ही recommend करूंगा ये भी आते हैं sound drivers, ASC and SBC audio codec अब भी इसकी प्राइस रुपय है वैसे 2000 के launch होए थे लेकिन sale बगर में आपको 15s रुपय के अंदर भी easily मिल जाते है ये भी एक best option है अगर आपको budget 2000 रुपय के अंदर है तो इसके लोग इस price की दूसरे TWS है Crossbeats Fury अगेन एक dedicated gaming TWS है इनको मैं उन लोग को suggest करूंगा जो सिर्फ और सिर्फ गेमिंग के लिए एक ultra latency वाली earbuds लेना चाहते है तो कि इनमें आपको 30 millisecond की सबसे कम latency देखने को मिलेगी इसके लोग चार microphones और ATR की battery backup भी मिलती है सो gaming के लिए इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी यह भी आते है 30 mm के बड़े sound drivers, ASC and SBC audio codec Bluetooth version 5.2, instant wake and play technology, quad microphones, AI environmental noise cancellation, voice assistant, dedicated gaming mode, 30 millisecond low latency, full touch controls, USB tap-c fast charging support और ATR की battery backup के साथ इसकी price अभी 18 रुपए है बट सेल वगर में यह भी आपको 15-16 रुपए के अंदर easily मिल जाएंगे अगर यह आपको 16 रुपए के आज़ पास मिलते हैं तो definitely आप इनको purchase कर सकते हो gaming performance इनमें आपको best level के मिलेगी वैसे इन सभी earbuds की best buy link दिस्क्रिप्शन में है वहाँ से इनको directly check out कर पाओगे अगर इस वीडियो से लेटेट कोई भी सवाल है तो मुझे comment box में पूछ सकते हो so that's it for today मिलते है अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए goodbye and take care